जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, बात कर रहे हैं वृश्चिक राशि के नवंबर 2020 राशिफल की। इस महीने ग्रहों की क्या स्थिति रहेगी और उसका आपके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इस वीडियो में बात करेंगे। दोस्तों, वृश्चिक राशि वालों के लिए यह महीना सामान्य रहने की उम्मीद है। इस महीने चार ग्रहों के गोचर के कारण आपके द्वादश, प्रथम, तृतीय भाव सक्रिय अवस्था में रहेंगे। इस महीने शुक्र का गोचर तुला राशि में, बृहस्पति का गोचर मकर राशि में, बुध और सूर्य का गोचर वृश्चिक राशि में हो रहा है। क्योंकि इस महीने आपके बारहवें, पहले और तृतीय भाव सक्रिय रहेंगे, इसलिए इन्हीं भावों के गुणों के आधार पर आपको फलों की प्राप्ति भी होगी। काल पुरुष की कुंडली में द्वादश भाव, बारहवां भाव मीन राशि का होता है, जिसको हानि का भाव कहा जाता है। और इस भाव से जीवन में होने वाली हानि और विदेश यात्राओं के बारे में विचार कर सकते हैं। काल पुरुष की कुंडली में प्रथम भाव मेष राशि का होता है और इस भाव से हम स्वास्थ्य, शरीर, आत्मा आदि के बारे में विचार करते हैं। वहीं तृतीय भाव मिथुन राशि का होता है, जिससे आपके पराक्रम, आपके साहस और छोटे भाई बहनों से आपके संबंध के बारे में पता चलता है। इस महीने कार्यक्षेत्र में आपको चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा और चुनौतियों से बचने के लिए आपको अपने अंदर आत्मविश्वास पैदा करना होगा। आर्थिक जीवन भी ठीक रहेगा। पारिवारिक जीवन में आपको अच्छे फलों की प्राप्ति होगी। पूरी जानकारी देंगे इस वीडियो में, अंत तक बनी रहिए। कार्यक्षेत्र की बात करें तो कार्यक्षेत्र में इस महीने आपको चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। इस महीने इस राशि के जातकों को जॉब से भी हाथ धोना पड़ सकते हैं। हालाँकि यदि आप अपने काम करने के तरीके में सकारात्मक बदलाव लाएँ और कार्यक्षेत्र में होने वाली राजनीति से दूर रहें तो आपको अच्छे परिणाम जरूर मिलेंगे। वृश्चिक राशि के कुछ जातकों को इस महीने ऑफिस के काम के सिलसिले में किसी दूसरी जगह पर भी जाना पड़ सकता है। जिस प्रोजेक्ट पर आप काम कर रहे थे उसका मैनेजर इस महीने बदल सकता है, जिसकी वजह से आपको और आपके सहकर्मियों को कुछ परेशानियां झेलनी पड़ सकती हैं। इस राशि के जो कारोबारी हैं उनकी बात करें तो उनको इस महीने अच्छे फल जरूर मिलेंगे, बड़ा मुनाफा होगा, आपका कारोबार नई ऊंचाइयों को छुएगा। वहीं इस राशि के कुछ नौकरी पेशा और कारोबारियों को अपने काम के संबंध में विदेश जाने का भी सुनहरा अवसर मिल सकता है। बात करें आर्थिक स्थिति की, इस महीने की शुरुआत भले ही अच्छी रहेगी, लेकिन महीने के मध्य में आपको स्वास्थ्य से जुड़ी कोई परेशानी हो सकती है, जिसके कारण आपको पैसा खर्चना पड़ सकता है। वहीं इस महीने आपका कोई दोस्त या फिर कोई करीबी रिश्तेदार आपसे आर्थिक मदद भी ले सकता है। हालाँकि आपको किसी भी तरह की आर्थिक मदद देने से पहले अपने बजट पर ध्यान ज़रूर देना चाहिए। ऐसा ना हो कि यदि आप किसी और की आर्थिक मदद करके खुद ही संकट में फंस जाएं।
इस महीने आपके निजी खर्चों में भी वृद्धि होगी। अगर आप किसी प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं तो उसके फेल होने की वजह से आपको आर्थिक नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। वहीं इस राशि के कुछ जातकों के पिताजी जॉब चेंज कर सकते हैं, जिसकी वजह से कुछ समय के लिए घर में आर्थिक तंगी रहेगी। इस समय आपकी जमा पूंजी भी खर्च हो सकती है। हालाँकि आपको ज़्यादा परेशान होना नहीं चाहिए। यदि आपके पिता का फैसला सही है तो आने वाले समय में आपके आर्थिक हालात बहुत बेहतर हो सकते हैं। धन की बचत करने के लिए आपको फालतू खर्चों से बचना चाहिए। इस महीने आपके स्वास्थ्य की बात करें तो आपके सिर, पैर और कंधों से जुड़ी समस्याएँ परेशान कर सकती हैं। इन समस्याओं से खुद को बचाने के लिए आपको सुबह और शाम को सैर करनी चाहिए, योग व्यायाम करना चाहिए। इसके अलावा आप एक्सरसाइज करके भी खुद को फिट रख सकते हैं। आपको अपने खान पान पर इस महीने में बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। अगर आप संतुलित भोजन करेंगे तो कई परेशानियाँ खुद ब खुद ही दूर हो जाएँगी। आपको इस महीने सड़क पर चलते समय सावधानी बरतनी होगी। अगर आपका ध्यान इधर उधर रहा तो आपका एक्सीडेंट हो सकता है, चोट लग सकती है। आपके आसपास का वातावरण यदि धूल भरा है तो इस महीने उसकी वजह से आपको आँखों और त्वचा से संबंधित एलर्जी हो सकती है। इसलिए जितना हो सके खुद को ढक कर रखें। धूल से बचने के लिए मुंह पर कपड़ा लगाएं। बात करें पारिवारिक जीवन की तो इस महीने आप अपने परिवार के लोगों के साथ कहीं घूमने का प्लान कर सकते हैं। परिवार के लोगों के साथ अच्छा समय व्यतीत करेंगे। अपने छोटे भाई बहनों के स्वास्थ्य पर इस महीने आपको ध्यान देना होगा क्योंकि उनको स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां हो सकती हैं। आपके परिवार का सबसे वरिष्ठ, सबसे बड़ा सदस्य इस महीने आर्थिक रूप से बहुत मजबूत हो सकता है, जिसके कारण घर की परेशानियां दूर होंगी। अगर आप किराए के घर में रहते हैं तो इस महीने उस घर में आ रही कुछ परेशानियों के कारण दूसरा घर किराए पर लेने के बारे में आप विचार कर सकते हैं। आपके परिवार में किसी तरह का फंक्शन इस महीने हो सकता है और आप अपने करीबी रिश्तेदारों से मुलाकात कर सकते हैं। दूर के रिश्तेदारों से मुलाकात करके आपके मन को शांति मिलेगी। आपके परिवार में किसी नन्हे मेहमान के आने की भी संभावना नज़र आ रही है। अगर आप अपने घर से बाहर हैं तो इस महीने आपको अपने घर की बहुत याद आएगी और आप अपने घर के सदस्यों के साथ फ़ोन पर, सोशल मीडिया पर घंटों बात करेंगे और उनको अपने हाल चाल बता सकते हैं। बात करें प्रेम और वैवाहिक जीवन की तो इस महीने अपने संगी के संग आप अच्छे से व्यवहार करेंगे, जिसके चलते आपके और आपके जीवन साथी के बीच संबंधों में निखार आएगा, मजबूती आएगी। इस राशि के जो जातक प्रेम संबंधों में हैं उनके बीच कुछ कारणों से दूरियां आ सकती है। पार्टनर्स में मनमुटाव हो सकता है। ऐसा संभव है कि किसी तीसरे शख्स की वजह से आप अपने संगी पर शक करें। हालाँकि आपको हमारी यही सलाह रहेगी कि बिना किसी पुख्ता सबूत के किसी भी नतीजे पर ना पहुंचे, कोई भी बड़ा फैसला जल्दबाजी में ना करें।
इस राशि के जो जातक अभी सिंगल हैं, वो किसी के प्रेम में पड़ सकते हैं, लेकिन जिनसे आप प्यार करते हैं, उनकी भावनाएँ आपके प्रति वैसी नहीं रहेंगी जैसी आपकी उनके प्रति हैं। और जो जातक प्यार में नहीं है और शादी के लायक है, उनके लिए अच्छा रिश्ता मिल सकता है। शादीशुदा लोगों की ज़िंदगी में यदि किसी तरह की परेशानी थी तो आपस में बात करके इस महीने आप उस गलतफहमी को, उस परेशानी को सुलझा लेंगे। जो लोग अपने माता पिता के साथ रहते हैं, उन्हें जीवन साथी के सामने अपने माता पिता को किसी भी तरह की गलत बात नहीं बोलनी चाहिए। या फिर आपको कोई भी बात अपने माता पिता से करनी है तो अकेले में जाकर करें। एक दूसरे के सामने किसी को नीचा ना दिखाएँ। जीवन साथी की नज़रों में अपने माता पिता की इज़्ज़त को ना घटाएँ, इसलिए उचित व्यवहार करें और जीवन को शालीनता से जिएँ। अपने पार्टनर से भी कोई बात बोलनी है तो उनसे अकेले में बात करें। अगर कोई बात समझानी है तो बहुत प्यार से समझाएँ। अगर आपका पार्टनर आपसे नाराज़ है तो उनके लिए कुछ ऐसा करें जिससे वो स्पेशल फील करे। दोस्तों, अपने रिश्तों को हमेशा सहेज कर रखें, क्योंकि जीवन का यही दस्तूर है। अगर रिश्तों को सहेज कर रखोगे तो आप ही को आसानी रहेगी अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए। इस महीने आपके लिए विशेष उपाय रहेगा कि आप ओम सूर्याय नमः इस मंत्र का रोज़ाना सूर्योदय के समय 108 बार जाप करें, आपके लिए बहुत लाभकारी रहेगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।